खाली पेट खोखा लेके जाओगे ना, एनर्जी ही नहीं रहेगी तो घंटे की Body बनेगी। कोशिश
ले फिर आ गए।
जय हिंद दोस्तों, desi gym fitness आपका स्वागत है। हम हैं Santosh Yadav. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कसरत कब करें, Gym कब करें, जब हम Body बनाना चाहते हैं तो कब बनाएं, सवेरे बनाएं, संध्या बनाएं। बहुत कंफ्यूजन है भैया, दिमाग बहुत कूड़ा भर दिया गया है। कुछ लोग कहते हैं सुबह करबे, कुछ लोग कहते हैं शाम करबे, और कुछ तो कहते हैं चाहे जब करो कोई टेंशन ही नहीं है। ये पूरा जो गोचार बचा है इसको सही कैसे करें, सुबह शाम दोपहर कब करें, इसी के बारे में बात करते हैं। कुछ लोग कहते हैं सुबह करो तो रात को कुछ ऐसा आंड बंड कांड हुआ रहता है कि सुबह एनर्जी नहीं रहती है, और कुछ लोग कहते हैं शाम करो, शाम को भी कुछ लोग बिजी रहते हैं, उसमें भी हो नहीं पाता, माइंड में इतना टेंशन रहता, हो नहीं पाता। इसी के बारे में बात करेंगे। लेकिन यह वीडियो है इन एसोसिएशन विद वेदासोर हर्बोगेनर। इसके बारे में बात बात करेंगे, जो अंड बंड सोल्यूशन दिया जा रहा है इसको परफेक्ट कैसे करें, इसी के बारे में बात करते हैं। Let's go. बाबा देखो, workout करने का दो टाइम बेस्ट माना जाता है, या तो सुबह या तो शाम। तो पहली बात करते हैं दोनों में से बेस्ट कौन है। बेस्ट है भैया सुबह वाला, क्योंकि सुबह का फील ही अलग होता है। अगर आप टाइम से उठ जा रहे हैं तो आपको सुबह कसरत करना चाहिए। सुबह उठने पर ऐसा लगता है दुनिया में हम ही हैं, अकेले हैं, फ्रेश फील होता है, एनर्जी फील होती है, ताज़ा ताज़ा महसूस होता है। सुबह पहला जो काम होगा उसे आप दिल लगा करेंगे, उसमें आपका मन लगेगा, तो आप सुबह जरूर करें। लेकिन एक बात और, सुबह अगर आप कसरत करने जा रहे हैं तो 40 मिनट पहले कुछ लोड करो। सबसे सेफ है केला वेला खा लो, सेब वेब खा लो, कोई फ्रूट वगैरह या कुछ आप दूध वूध पी के, मतलब कुछ ऐसा लो ताकि एनर्जी आ जाए, तब कसरत करोगे तब Body बनेगी। खाली पेट खोखा लेके जाओगे ना, एनर्जी ही नहीं रहेगी तो घंटे की Body बनेगी। कोशिश करना सुबह जब भी जाओ ना तो एनर्जी लोड करके जाओ। दूसरी चीज़ एक और बहुत बड़ी समस्या जिसके बारे में कोई बात नहीं करता, अगर हम सुबह workout कर रहे हैं और हमारा चार बजे नाइट फॉल हो गया तो पाँच बजे हम उठ के क्या करेंगे, खोखा हो गया, एनर्जी निकल गई, हमको वीकनेस फील होती है। अगर आपको ये समस्या हो रही है नाइट फॉल वाली, तो भैया हम कहेंगे अगर इस टाइप की समस्या है ना तो आपको शाम को कसरत करना चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि भाई नाइट फॉल होता है ना, सभी जानते हैं कि साला एक दो घंटे तो वीकनेस हो ही रहती है, तो कोशिश करो शाम को नियम बना लो, ठीक है ना। तो इस टाइम में क्या होगा ना, आपको शाम के लिए सही रहेगा। और जिन लोग सुबह नहीं उठ पा रहे हैं, दस बजे उठ रहे हैं, नौ बजे उठ रहे हैं, तो भैया वो सुबह नहीं दोपहर है, कोशिश करो तुम शाम का रूटीन बना लो, ठीक है ना। शाम को दिन भर खाए पिए रहोगे, कसरत करने का जो एनर्जी रहेगा वो तुम्हारे Body में लोड रहेगा, तब Gym में फाड़ोगे ना, workout करोगे ना, तो वो Body में तुम्हारे पूरा प्रॉफिट होगा, फ़ायदा होगा। तो कोशिश करो अगर आप मेंटली फ्री हो सुबह, तो कोशिश करो सुबह करो। वीकनेस नहीं महसूस हो रही है सुबह करो। अगर वीकनेस महसूस हो रही है मेंटली, मतलब आपको लग नहीं रहा है कि आप ज़बरदस्ती उठा दिए गए हो, तो भैया शाम करो, सही रहेगा, Body उससे भी बनेगी, ठीक है ना। लेकिन क्या है ना, अपनी अपनी चॉइस होती है। तो साफ से सुथरा सोल्यूशन एक है, सुबह दोपहर शाम, जब तुम मेंटली फ्री हो, मेंटली रेडी हो, मेंटली कहोगे कि आप आर पार कर देंगे तभी तुम workout करो। सभी workout टाइम बेस्ट है, लेकिन सबका जो राजा है वो सुबह है, अगर तुम्हारा साथ कोई कांड फांड नहीं हो रहा है, वरना शाम करो, दोपहर करो, चाहे जब करो, बस मेन यहाँ पे फालतू का टेंशन ड्रामा नहीं होना चाहिए और डेली अपने हैबिट में शामिल करो कि मुझे ये करना चाहिए। देखिए, जब नेचुरल देसी तरीके से मसल बढ़ाने की बात होती है ना, स्टेमिना बढ़ाने की बात होती है, पावर लाने की बात होती है बॉडी में, जिनकी बॉडी बढ़ नहीं है उनके लिए क्या लेना चाहिए, अश्वगंधा, सतावर, सफ़ेद मसूली, गोक्षुरा जैसे हर्ब्स होते हैं। तो एक ऐसा प्रोडक्ट जिसमें सब चीज़ें मिली हुई हो, हर एक प्रकार का हर्ब्स हो, वो है वेदाश्योर का हर्बोगेनर। यह एक, एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, नेचुरली और देसी तरीके से आपके मसल को बढ़ाएगा, आपके स्टेमिना को बिल्ड करेगा। सबसे बड़ी बात, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है क्योंकि पूरा ये जड़ी बूटियों से मिलकर बना है। इसमें एक पाउडर फॉर्म है, पाउडर आपको सुबह शाम एक एक चम्मच दूध के साथ लेना है, उसके साथ आपको कैप्सूल भी लेना है। बेस्ट रिजल्ट के लिए कोई साइड इफेक्ट नहीं है, तो आप इस पर मतलब कि आंख मूंद के विश्वास कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा आयुर्वेदिक और देसी नेचुरल तरीके से आपकी मसल बढ़ाने के लिए। तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रहा हूँ, कॉन्टैक्ट नंबर दे रहा हूँ, जाके आप खरीदिए, बाय करिए, चेकआउट करिए और रिजल्ट बढ़िया मिलेगा तो मुझे जरूर बताइएगा। ये था जो कन्फ्यूजन मैंने शायद दूर कर दिया होगा, अगर नहीं दूर कर पाया होगा तो कमेंट करके बताओ कि क्या हम छोड़ दिए हैं। ओके, तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, फैला दो। मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।